आपके बीतर बैठे हुए बढ़वान को माता रानी को दिश्वर को परनाम करता हूं ध्यान हमारी नाच्रोल अवस्ता है ध्यान हमारी स्प्रिच्रोल खराप का एक बहुत बड़ा हिस्सा है ध्यान के बिना अध्यातम पूरण नहीं होता मंतर साधना और ध्यान दोनों एक दूसरे की पूरण हैं मंतर साधना और ध्यान दो हमें रिश्वर की और से भगवान की और से रिशी मुरी और से ऐसा उपहार हैं ऐसा गिफ्ट हैं कि जो हमें पूरण कर देते हैं कि पूरण में कि आप भौतक सुखों से भी लबा लब हो जाएं और अध्यातम की चर्म सीमा पर भी पहुंच जाएं आज कि जीवन में कहीं हम बहुत तका में जाने लगते हैं अध्यातम शूट जाता है ऑसे बहुत से लोग ऐसा समझते थे समझते हैं ऐँड़ी बक्ती में जाने के लिए परिवार को को छोड़ना पड़ेगा का् unknown जाने के लिए बच्चों को छोड़ना पड़ेगा साध्ना में जाने के लिए हमें अलग से विशबूशा त्याहर करने पड़े गी ऐसा नहीं है कि आपको दुन्यावी रूप से तर्वार की और से हैं बाता-पिता के खेसरे पतनी बच्चों समाज की और से इवन देश की और से और ज़्यादा जिम्मेदालियां लेनी होगी अगर आप अधियातम है अधियातम मीन, स्प्रिच्छल मीन, रुहानियत मीन ऐसा नहीं आप माला पक्ड़ के बैश जाओ और बच्चे बुखेप मरते रहे हैं रुहानियत का मतलब ऐसा नहीं कि आपके माता-पिता खाने के लिए मुथाज हैं, विमार हैं, आप कहतें नहीं, मुझे तो मंदर जाना है, मुझे तो पूजा करनी है, मैं कैसे सुभालूं ममी बापा हूँ इससे भफ्ती पूरण होती है, जब आप माता-पिता की सेवा करते हो, और आपको अंदर से एक ऐसी ताकत मिलती है दोस्तों, जो मा एक अशीश दे सकती है ना आपको, एक पिता जो आपको दुआ कर सकता है, दूसरे दुनिया का कोई व्यक्ति नहीं कर सकता और जैसे हमारा आग्या चक्र जागरित होता है, हमारा कलेक्टर माइंड जागरित होता है, तब हम दूसरे जुग में पहुंच जाते हैं आप जो सोचते हो, वो होने रखता है, आपको अभास हो जाता है कभी क्या हो सकता है आप किसी व्यक्ति को देखके आपके अंदर एक भावना आने लगती है कि नहीं वो वस्ता सही है आप किसी मीटिंग में बैठे हो, आपको आपको प्लेक्टर माइंड आपकी इंट्यूशन आपको बताने रखती है कि आपके साथ कुछ रॉंग होने वाला है कोई दोखा हो सकता है बच जाओ और इंट्यूशन कभी जहीं भी बताती है कि अभी तो सिंपल सी बात रखती है आगे जाकर के कुछ बहुत बढ़ा हो सकता है जुट जाओ इसमें कोई भी चीज दोस्तों छोटी होती है एक बट बुजिक्ष कितना बड़ा बन जाता है पीपल का पेड़ कितना बड़ा बन जाता है एक दिन तो छोटा सा होता है ओक ट्री देखें कितने लंबे-लंबे हो जाते हैं और कितने छोटे होते हैं तो एक विचार जैसे हम पिछ चार करते हो आप सोचते हो वही प्रमात्मा आपको देने लगता है यह पकी बात है हम सोचते क्या है यह हम पर डिपेंड करता है आप 24 आवद तरक्की की बात सोचते हो तो आपके जीवन में उन्ती उन्ती आने लगती है आप सोचते है मेरी अभी तो जॉब चली जाएगी आगे कैसे काम चलेगा कुरोना पे तो बड़ी मुश्कल आ गई तो जूनिवर्स भगवान की शक्तियां सोचती इसको ऐसा ही चाहिए तो चली जाती है जाओ जो ध्यान वस्ता वाले लोग थे जो साधना वाले लोग थे बहुत से लोगों से बात हुई वो कुरोना काल में भी अच्छे रहे हैं कुरोना को उन्हें अपने पास फटकने नहीं दिया आने नहीं दिया ज्यान प्रैजेंट में रहना और मुझे ऐसे बहुत से प्रशन आये कि हम वर्तमान में कैसे रहें प्रैजेंट में नेग्टिव वचारों से कैसे निकलें बहुत सी लोगों ने बात बहुत सी महापुर्शों ने बातें बताई हैं मेरा अपना अभी अनुपाव है मैं भी इंसान हूं मुझे भी नेग्टिव घेरता है और पॉजिटिव भी बहुत आता है और जैसे पॉजिटिव आता है तो उसकी क्रिपा भी बरसने लगती है मैं आपको कि छोटे सी साधना बताता हूं इसको आप करके देख रहा हूं आप समझें कि आपके पास बहुत बढ़िया क्वार्टी की तीन गाड़ियां है तीन गारे हैं ब्लैक कलर की गाड़ी है जैलो कलर की गाड़ी है और वाइट कलर की गाड़ी है जैसे ही आपने कोई संकल्प किया है आपने कोई साधना की है आपने कुछ निश्चत किया है कुछ करने का कि मैं इस साल गुजाम में इतने स्पोर लूँगा मैं इस कमप्यूटीशन में काम जब होंगा ही होंगा लगा इस साल कि इतनी बड़ी पी तील कर 10 मैं इस साल इतने ज्यादा स्टूडेंट को पढ़ाओंगा उन्की ऑड़ करुँगा मैं इस साल और गरीव लोगों की थे pro गरोंगा समाज के लीए हेलप करूंगा जो जुरूर उत्मंद है है इस साल में और अपनी साधना को बढ़ाओंगा पिछले कि मुझमें जो कमियां रहें नी बेरे माता के प्रती पिता के प्रती गुरु के प्रती उफ उन कमीयों को अब को पता होता है मेरी गल्फी है और जो सबसे बहादर पूर्षया जो दा पूर्षया सबसे पहले अपनी गर्थी मानता है और फिर ही आगे निकल सकता है जैसे आपको वचार आने लगे ए待って मैं तो जे काम जैसे अच्छे बिचा रहा हैं मैं इस मकाम में पहुंच जाओंगा मैंने इस साल जो भी ब्लैनिंग बनाई है उनको सिक्सेस करूँगा जैसे प्लैनिंग आपकी होनी चाहिए बिक प्लैनिंग पांच साल की, दस साल की, चार साल की, उससे बाद एक साल की, एक महीने की, एक दिन की तो जैसे आपको लगने लगे कि मैं तुझे कर लूँगा मेरे लिए पॉसिबल जैसे दोस्तों आप तंतर ग्यान को पढ़ें तो तंतर कहता है कि नो एनीधिंग एंपॉसिबल कुछ एंपॉसिबल है इनी दुनिया में जिंदगी मौत इश्वर के हाथ है उसके बारे समझनी आ रही कुछ भी एंपॉसिबल नहीं है आप देखें मेडिकल साइंस ने कितना कमार कर दिया आपका हार्ट चेंज कर देते हैं लिवर चेंज कर देते हैं किडिनी चेंज कर देते हैं आज से कुछ साथ पहले कहां होता था अभी आप हो गया है कि सैंस भी को शापॉसिबल नहीं मानती से आगया ध्यात्म है जो कुछ भी एंपॉसिबल नहीं मानता उससे भी ज्यादा आपके अंदर की शक्तियां है जो इश्वर ने आपके लिए भी कुछ एंपॉसिबल नहीं है आप क्या करते हो कि आप खुद ही ऐसी नेगटिव स्थितियां धार्न कर लेते हो नहीं जे नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा जैसे सब कुछ प्रापत हो जाता है जैसे सब कुछ मिल जाता है तो फिर वा सब्सक्राइब चीज़ों को कभी भागदौर नहीं करनी नहीं करनी जैसे आप देखें कि गोईल्ड के जितने बड़े इंडेस्ट्रीरिस्ट हैं विजनस्मेन हैं वह अपने लिए नहीं कमाई कर रहे हैं वह अपने इंकम का 80% इस्था तक विधान कर रहे हैं पर बहुत शा प्रहने की बात नहीं होगी और एक बात जो आपके मन में बैठ गयी है उसको निकाल देना इस की पैसा पाप है अमीरी पाप है ज्यादा तरक्वी करना पाप है जो नहीं कर पाते ज्यादा वो ज्यादा बातें करते हैं उसकी बजाए आप जह सोचना हमें क्या करना है हम कहां कैसे पहुंचेंगे हैं जो भी हो गया हो गया अभी आपने-पने अजया चक्र को अपने कलेक्टर मायड को जितना भी कर सकते हैं जो बचयारों से होता है फुरां से पॉजटिव होता है जबभी वत मुले कि एक जो वियंक्र काड़ी चलाते हैं सोछ रहे हैं आप काम ने जाते सोच रहे हो disruptive कुछ आप खाना क्हा रहे हो सोच रहे हो जैसे गल्सी साइख तो a तो सुनने में बड़ा अच्छा लगता है जब आप इसको प्रेक्टिकल रूप देंगे तो आपको क्या अनंद आएगा आप सोच नहीं सकते हो जो बच्चे 20 साल से चोटे हैं 15 साल से चोटे हैं उनसे मैं प्रार्थना करता हूं कि वो जुरूर अपने क्लेक्टर माइंड को जागरत करें बच्चमन में जितनी जल्दी जागरत होता है उतना जागरत आगे जाके नहीं होता है क्योंकि हमारे अंतर में बहुत से बचाज भर जाते हैं जो निकलते ही नहीं कभी-कभी हमें स्कूल से ऐसी शिक्षा मिल जाती है समाज से ऐसी मिल जाती है हम कुछ रिट अपनी planning करें आप जीवन में क्या बनना चाहते हो सोचें जीवन में क्या करना चाहते हो सोचें अपने parents से मश्वरा करें spiritual guidance ले astrology की guidance लें उसके बाद आप निश्चत रूप से वहां कौन चुकी पर कम से कम एक घंटा अपनी साधना के लिए निकाल के रखें आप जिस भी धर्म को मानते हो वहीं रहें पर मंदर मस्जद गुर्दवारा जरूर जाने की कोशिश करें और अपने अंदर भी एक मंदर गुर्दवारे मस्जद को स्थापित करें आप देखेंगे पहरें के कहीं रूउकी नहीं सकती आपको आगे जाकरने जैंग जास आएगी करें नहीं ऐसा होता है आप छोटे चोटेव गजो करके देख सकते हैं अभी आप मंध्रोग का जाप करेंगे आपकी कلم के लिए इला टीजिक के लिए हो ड कि देखेंभी आप 2 मिंट के लिए 5 मिंट के लिए इसको करें ज्यादा नेग्टिव दिखता हो 10 मिंट के लिए करें अपने गुरु मंतर के जाप से भी कर सकते हैं और वांगरूम के आप बहुत अच्छा है जिनके पास गुरु मंतर नहीं है उनके लिए वांगरूम शब्द बहुत अच् वादरो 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 वादर VAM LAR pictures दीरे दीरे मन में जाप करें किर्चिरी मुद्रा के साथ करेंगे असान हो जाएगा आपके लिफ्स भी नहीं हिलने चाहिए वाम रॉम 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 आग्या चक्र पे ध्यान रखते हुए प्रम रूम का चाब करें कभी-कभी नाभी चक्रा के उपर भी ध्यान के इंदर करके करना चाहिए दोस्तों सबसे असान है प्रमात्मा की प्राप्ति सबसे असान है उसकी क्रिपा प्राप्त करना सबसे असान है अपने संकल्पों को शुद्द करना सबसे असान है अपने संकल्पों को प्राप्त करना जैसे जैसे हम कुश पुस्तकें बढ़ते हैं सभी पुस्तकें ठीक हो सकती हैं कहीं कोई रास्ता दिया हुआ, कहीं कोई रास्ता दिया हुआ, कहीं कोई रास्ता दिया हुआ हम क्या करते हैं? एक पुस्तक में कुश पढ़ा, दूसरी में कुश पढ़ा तीसे संत ने कुछ कहा, चोथे ने कुछ कहा, उन्होंने सब ठीक कहा, हमें खिचली बना लेते हैं, किदर के नहीं रहते हैं, जब तक आपके इश्ट एक नहीं हैं, तब तक आप खुश भी प्राप्ति नहीं कर पाओगे। इश्वर ने हमें अनंत शक्तियां दी हैं, और हमने गंदे वचारों से, ग्रियात्मक रूप से गंदी हर्कतें करके, मन के तुश्पन के कारण कभी किसी को डौन करके, कभी जलिसी करके, कभी अपने मन को खुद धोखा देखें, कैसे आपने सोचा कि आज से मुझे रोज शाम को रात को चार गहिंटे स्टडी करनी है, फीन गहिंटे स्टडी करनी है, एक हिंटा मुझे लिखना है, मुझे आज से एक गहिंता ध्यान में बैठना है, आज से मुझे सुबा जल्दी उठना है, आज से मुझे नौन्वेज नहीं खाना है, आज से मुझे ड्रिंक नहीं करनी है, और दूसरे दें ते रोई करते हो, जो आपने सोचा होता, इससे मन जो है, आपकी बातों को समझ ल जल्मी है, इसकी किसी बात में नहीं आने का, मन दोस्तों इतनी बड़ी शक्ती है, क्लेक्टर माइंट इतनी बड़ी पावर है, आज्या चक्र इतनी बड़ी ताकत है, कि आप कुछ भी कर सकते हो, पर कुछ तो डिसिप्लिन में आना होगा, जब तक आपकी जिन्दिकी का काम शाष्ण नहीं है, डिसिप्लिन नहीं है, रोज अपने डायलग चेंज करते हो, रोज आपकी बात चेंज करते हो, रोज रिष्टे चेंज करते हो, रोज नए संकल्प करते हो, आज किसी आदमी ने आपका अच्छा कर दिया, आसमा में बठा दिया, उप दस काम के जैसे हम नाशुक्र होते हैं तो हमारी जो अनंत शक्तियां हैं हमसे दराज होती हैं कि यह तो अनसान का धैक फुल नहीं हुआ तो शक्तियों को कैसे होगा हम डाउन हो जाते हैं जैसे जैसे आप सब का शुक्रिया करते हैं आपके सब करने करने होनी टीन जैसे आप उसके अप्रिशेशिन देते और अफ़ाश यह झान लाजाती हैं वारो देदिक प्रशन्षाबर न चाहिए शब्दों से नहीं होनी चाहिए आपको फीलो ना चाहिए कि ये व्यक्ति मेरे लिए जान देगा, वो दूसरा और जान देदेगा, ऐसे ही आपकी शक्तिया काम करेगी, आप इसको दोस्तों करके देखें, तो आपके जीवन पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा, आप अपने जीवन में भावना लाएं, फील हो भी पाएगा, मन से करो, आप सोचेंगे लेट को जाने दोगी, आप सब कुछ प्राप्ति कर सकते हो, ऐसे वाम रूम शब्द से क्लीनिंग करें, और जैसे आपको पहले समझाया, वो भी करते रहें, जैसे बचार है, बचार जैसे आता है ज्यान है, आपके लिए एक मिन मिट के लिए आता है, आदे मिट के लिए आता है, आपका मने कागर होता है, और वो ही कलेक्टर माइंड हमारा पिक कर लेता है, वो ही आख्या चक्र भी पिक कर लेता है, और कभी-कभी फिर कुछ नहीं होता, आप कहते हैं, मैंने इतना मंतर कर लिया, कुछ नहीं हुआ, इ नहीं किसीको चेंज नि कर सकते, खुद को चेंज होना पड़ेगा, खुद को आप और कर सकते हो, अपने अग्या चक्र को खुद को आदर दो, आप देखेंगे ऐसा करने से आपकी ओर्राइ बदर जाेगी, किसी ने गल्ट कर दिया कुछ उसको माफ कर दो आप से गल्टी होगी हाथ चोड़के वाही मान रो और आगे निकल जाओ और जो व्यक्ति कृत्गान होता है थैंक लैस होता है शास्तर कहते हैं कि धर्ति मान भी उसको जगा नहीं देती और कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता कभी भी सुखों को नहीं बहुख पाता कुछ भी किसी ने अच्छा किया उसके लिए जरूर शुक्रिया करो आख बंद रखेंगे हासा काला हरीम का जाब करेंगे थोड़ा उंचे सर में प्रधी में सर में आख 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 ह्साक्ण लहरी ए्सजेकाना ha Jeez है कान्हारी है सर गनन है स्था कर दनन है स्था कर द rib Il है से काने हरी आप अपने गुरु मंतर का जाप भी कर सकते हैं तर सकते हैं शकर झाला đã परिंट धश्काला हरी आ सकनों हरी सकनों हरी हुज सकनों हरी आसकालहरी आसकालहरी सकालहरी आसकालहरी आसकाल आरीड, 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 आ असकालाहरीब मन में जाप करें, कोशिश करें, आपके लिप्स ना हिलें, अगर हिलते हैं तो कोई बात नहीं, सहज भाव से, फिर केच्री मुद्रा के साथ. जिन लोगों को भवान ने अच्छी वाज दे रखी है, वो संगीत से, भजन से, गाने से भी वद्दा वर्मशुद्र कर सकते हैं. कि बातर बातर ने गारे, भाव देए वर्मशुद्र कर सकते हैं, जिन लोगों कर से लिऑखने हैं. वोस्त tuckedने हैं झाल लोगों कर साथा, तो क्यां हैं अजिखर 50 मुद्रा र शेंक्संद्र कर से साथने, और या क्या अच्छी से भी थालार साथी हैं. झाल झाल धीरे धीरे बंतर को छोड़ते हुए डीप ब्रीफिंग करें गहरी सांस लें जैसे आप सांस लेंगे सांस को रोकेंगे आख्या चक्कर पर जहां अपनी रिंग फिंगर को रखेंगे थोड़ा प्रेस करके फिर उंगली को टालेंगे आग्या चक्कर सबकी अलग अलग हो सकता है आज सांस भी आग्या चक्कर को मानने लगी है हमारे जो दिल्क लगाने का विधान है हजारों सालों से वो गुरु लोग जहां आग्या चक्कर होता था आपका वहीं पर दिल्क करते थे चेंज होता रहता है और गुरु कुल में पार्षा आला में आश्रम में माइंड के बारे आग्या चक्कर के बारे बहुत शिक्षा दी सकती है जैसे जैसे हमारा आग्या चक्कर ड्वेल्क होता है हमें दूर की ध्वनी सुनाई देने रहती है एवन वहसूस होने लगता है कभी-कभी कोई व्यक्ति हमारे लिए क्या सोच रहा है पॉजिटिव सोच रहा है नेग्टिव सोच रहा है इसी तरह थीरे थीरे आप देवताओं की शक्तियों के साथ भी अटाच होते जाते हों ऐसे घरी सांस लें इसको कम से कम आपको 20 से 30 वार करना चाहिए और दिन में एक वार से जादा भी कर सकते हो तो बहुत अच्छा होगा यह आपके क्लेक्टर माइंट को जागरित करने के लिए आग्या जक्तर को जागरित करने के लिए बहुत ही अच्छा प्रजोग है फिर ऐसे जैसे आपने गैरी सांस का अभ्यास कर लिया उसके पिस्चार आग्या चक्कर पे उंगली रखके एक मिंट के लिए दो मिंट के लिए ध्यान करें जहां आपने टच किया है वहीं पे अपने इष्ट देव का ध्यान करने की कोशिश करें जब तक आप स्वर्ष कर सकते हो करें कुछ लोग है उनको थोड़ा सा पेन होगा पर धीरे धीरे ठीक हो जाएगा इष्ट होने बहुत जिलूरी है जब तक आपके एक इष्ट नहीं है तब तक आपको कहीं भी पहुंचना कठिन होगा आप सभी धर्मों का सम्मान करें रिस्पेक्ट करें सभी देवी तेवताओं की रिस्पेक्ट करें श्रदा रखें पर इष्ट एक हो आपके कहीं पर आपको किस शक्ती से ज्यादा प्यार है किस शक्ती के प्रती ज्यादा आस्ता है विश्वाश है श्रदा है वो ही आपके इश्ठ हो सकते हैं स्वपन किस परकार के आते हैं वो आपके इश्ठ हो सकते हैं बुलजन हो तो अपने गुरु महाराथ जी से मार्गदर्शन प्राप्त करें कि मेरे इश्ठ कौन है थोड़ा प्रेस करना है दीरे दीरे शान्त हो जाएं पस इश्ठ का ध्यान करें मां आप प्रिपा कर रही है मां के चर्णों में जा रहे हो मां के मंदरों के द्वार खुल गए प्रिपा करनी शुरू कर दी मां को अच्छे पूलों से अच्छे वस्तुरों से मां का शरिंगार करें अपने इश्ठ का शरिंगार करें अच्छे रांका पहनाएं बस मां के चर्णों में बैठें उनसे अपनी कथा व्यथा कहें मां की क्रिपा को महसूस करें मां की शक्ति की रेजज को महसूस करें मां की क्रिपा बर्स रही है आपके उपर हम कितनी बड़ी मां की शक्ति के बेटे हैं बेटियां है हमारे लिए कुछ भी असंभव नहीं है है मां तू तो बहुत क्रिपा करती है मां तू ही तू है मां यह त हमां तूने मेरे बड़े-बड़े संकल्पों की उसको सिद्ध खर दिया मा हम यह असी शक्ति शाली मा के बेटे हैं हमारे जीवन में पुराजय नहीं दिखिया समझो कहीं हार होती है तो जीवन का तुजर्बा है हार होती है तो हम सीखते हैं उससे किसी ने दोखा दिया तो उसकी बात उससे भी हम सीखते है मां तेरा बहुत शुक्रिया मां बहुत किरपा करती मां आपने जो भी आपका संकल्प है आपका गोल है महसूस करें कि वो गोल सिद्ध हो गया वो संकल्प पूरा हो गया आप उस जीत को उस गोल को उस प्राप्ती को उजवाय कर रहे हो जो भी चाहते हो इश्वन ने कृपा कर दी आपे मां ने कृपा कर दी कि वी उपन के मदरा करेंगे जो पांक का मदरा करेंगे हुआ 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 है अपने तुरु महराज का थैंक्स करें माता रानी का भखवान का इश्वत का थैंक्स करें अपनी टीम का थैंक्स करें शुक्रिया करें तीरे तीरे आथ उठाएं अंजरी मुद्रा करेंगे गुरू ब्रह्मा गुरूर विष्णो गुरूर देवो वहेश्वरा गुरूर साक्षा पर प्रभ्रह्म तस्मई श्री गुर्वे नम्हा माताराणी आपके बहुत फिर्पा करें आपके संकल्प सिद्ध हों आपके गोर पूरे हों स्वस्त रहें अच्छे रहें ते लोगी मलाकात आपके बीतर बैठे हुए परमातमा तो इश्रप के परमातम करतां के माता दी